So guys welcome back to Micro Classes. हमारे CCSU और MSU की BEd 2nd year की क्लासेस चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है Paryavaran shiksha। आज का हमारा टॉपिक रहेगा मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक, जो आपकी पर्यावरण में फर्स्ट यूनिट है उसका सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये paristhitiki tantra, जिसे हम परितंत्र भी बोल देते हैं, Ecosystem इसे इंग्लिश में बोलते हैं। तो Ecosystem का क्या अर्थ होता है ये लॉन्ग में बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है, लॉन्ग में बहुत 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 ज़्यादा बार आता है ये। तो इसका क्या अर्थ है, कितने प्रकार का ये होता है और paristhitiki tantra के क्या-क्या कार्य होते हैं, ये भी आपका शॉर्ट में आ जाता है। तब आज का हमारा टॉपिक रहेगा paristhitiki tantra, जिसे हम परितंत्र भी बोल देते हैं, Ecosystem. तो देखो परितंत्र होता क्या है। अब हमारा जो पर्यावरण है उसमें एक ऐसा सिस्टम होता है जो सभी जीवों को भोजन प्राप्ति का आधार होता है। हमारे पर्यावरण में एक ऐसा तंत्र होता है, सिस्टम होता है, जिससे सभी जीव अपना भोजन बनाते हैं, खाते हैं, अपना भोजन प्राप्त करते हैं। उस सिस्टम को हम paristhitiki tantra बोलते हैं, परितंत्र जिसे हम आम भाषा में बोल देते हैं, paristhitiki tantra, परितंत्र। तो ये क्या होता है, देखो पेड़ पौधे होते हैं, सूर्य का प्रकाश उन्हें मिलता है, जल वगैरह भूमि से में सोखते हैं, बहुत से कार्बन नाइट्रोजन बहुत से तत्व भी सोखते हैं और भोजन का निर्माण करते हैं, इन्हें भोजन मिल जाता है। जो शाकाहारी जीव होते हैं वे इन पेड़ पौधों को खाते हैं, उन्हें भोजन मिल जाता है। जो मांसाहारी जीव होते हैं वे इन शाकाहारी जीवों को खाते हैं, उन्हें भोजन मिल जाता है। जो बड़े मांसाहारी जीव होते हैं, शेर वगैरह, वे दूसरे छोटे मांसाहारी जीवों को खा सकते हैं या शाकाहारी जीवों को खा सकते हैं, उन्हें भोजन मिल जाता है। तो इस प्रकार सभी जीवों को अपना भोजन मिल रहा है। और जब बड़े मांसाहारी जीव जो होते हैं, मांसाहारी जीव में मर जाते हैं, तो पुनः पृथ्वी में जो कार्बन नाइट्रोजन है उसमें बदल जाते हैं। पृथ्वी को जो पुनः जो पोषक तत्व पेड़ पौधे ने शोषित किए, अवशोषित किए थे, वे पुनः पृथ्वी को प्राप्त हो जाते हैं। इस प्रकार यह एक सिस्टम बन जाता है कि पेड़ पौधे खाना बनाएंगे, शाकाहारी जीव इन्हें खाएंगे, मांसाहारी जीव शाकाहारी जीवों को खाएंगे। जब मांसाहारी जीव मरेंगे तो पुनः वे जैविक अजैविक तत्व जो पेड़ पौधे ने भूमि से सोखे थे खाना बनाते टाइम, वे पुनः भूमि को प्राप्त हो जाएंगे मांसाहारी जीवों के मरने के बाद। तो इस तरह से एक सिस्टम बन जाता है। इस सिस्टम को हम बोलते हैं paristhitiki tantra, परितंत्र, Ecosystem. अब paristhitiki tantra के वजह से, परितंत्र की वजह से ही यहाँ पर हमारी पृथ्वी में जीवन संभव है, सभी जीवन जी सकते हैं। अगर परि-, परितंत्र नहीं बनेगा पूरा एक अच्छा सा, तो एक दूसरे को भोजन ही नहीं मिलेगा और जीव नष्ट हो जाएंगे। तो इस वजह से कहा जाता है कि जो हमारे आसपास के जीव हैं या दूसरे जीव हैं, वे भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अगर वे नष्ट हो जाएंगे तो हमारा अस्तित्व भी खतरे में पड़ जाएगा। तो ये होता है हमारा परितंत्र। समझ पाए होंगे आप परितंत्र क्या होता है। जीवों की एक दूसरे पर जो निर्भरता होती है परितंत्र उसे दर्शाता है। जो हमारा सूर्य ऊर्जा का मुख्य स्रोत होता है पृथ्वी पर, तो वो जो सूर्य से ऊर्जा पेड़ पौधों को मिलती है, उसके बाद वह शाकाहारी जीवों में जाती है, फिर मांसाहारी जीवों में जाती है। तो ऊर्जा का जो क्रम है एक जीव से दूसरे जीव में कैसे जाता है वह भी हमारा परितंत्र बताता है। दूसरी चीज़ क्या हो जाती है, जो हमारा जैविक पर्यावरण है, जीवित पर्यावरण और अजैविक पर्यावरण है, अजीवित पर्यावरण, उन दोनों में निर्भरता होती है, उनके बारे में भी हमारा परितंत्र बताता है। जीवित पर्यावरण तो क्या क्या हो गया, हमारे जीव हो गए, पेड़ पौधे हो गए। अजीवित पर्यावरण क्या हो गया, सूर्य, जल, हमारे जो कार्बनिक पदार्थ, नाइट्रोजन वगैरह पेड़ पौधे सोखते हैं। तो ये जो ना, ये जो हमारे अजीवित पर्यावरण है और जीवित पर्यावरण है, इन दोनों में आपस में संबंध है, ये बात भी हमारा परितंत्र बताता है। तो परितंत्र हमें काफ़ी सारी चीज़ें स्पष्ट करता है। अब आप समझ पाए होंगे परितंत्र क्या होता है। परितंत्र एक ऐसा सिस्टम होता है जो जीवित पर्यावरण और अजीवित पर्यावरण के मध्य संबंधों को दर्शाता है। सूर्य से जो प्राप्त ऊर्जा होती है उसका प्रवाह जीवों में कैसे होता है ये बताता है। परितंत्र एक ऐसा सिस्टम होता है जिससे सभी जीवों को अपने भोजन की प्राप्ति होती है। जीव अपना भोजन किस तरह से प्राप्त करते हैं, उससे जो सिस्टम बनता है वो हमारा परितंत्र होता है। इस तरह से आप अपने पेपर में अपनी भाषा में कुछ भी लिख सकते हैं। अब पढ़ लेते हैं यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ परितंत्र के बारे में। paristhitiki tantra या परितंत्र एक ऐसा तंत्र होता है जिसमें जीवित पर्यावरण तथा अजीवित पर्यावरण दोनों ही शामिल होते हैं। मैं आपको बता चुका हूँ। जीवित पर्यावरण मतलब जैव पर्यावरण, जैव पर्यावरण और अजैव पर्यावरण दोनों में घनिष्ठ संबंध होता है। ये दोनों एक दूसरे पर आपसी निर्भर होते हैं, यही हमारा परितंत्र बताता है। और इन दोनों में जो ये संबंध होता है, इन दोनों का आपसी संबंध ही परितंत्र कहलाता है। जो जीवित पर्यावरण है और अजीवित पर्यावरण है, उन दोनों में जो ये संबंध है कि कैसे पेड़ पौधे आपस में खाना बना रहे हैं और ये हमारे पर्यावरण से कार्बन नाइट्रोजन सोखते हैं और मरने के बाद इनके पेड़ पौधे अगर गले तो भी कार्बन नाइट्रोजन बनेगा, कोई जीव मरे तो भी पृथ्वी को दोबारा कार्बन नाइट्रोजन प्राप्त हो जाएंगे। तो इस तरह से ये जो इनके बीच आपसी संबंध है यही हमारा परितंत्र कहलाता है। जैव पर्यावरण तो क्या होता है, पेड़ पौधे जीव जंतु। अजैव पर्यावरण क्या होता है, सूर्य ऊर्जा, जल, भूमि, कार्बन नाइट्रोजन, ऑक्सीजन आदि रासायनिक पदार्थ। तो ये चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। जैसे जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते, वे अपने भोजन के लिए किसी न किसी प्रकार से पेड़ पौधों पर ही निर्भर होते हैं। इसी प्रकार पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए पेड़ पौधों को बहुत से अजैविक तत्वों, जैविक और अजैविक तत्वों पर निर्भर रहना पड़ता है। हमारे कार्बनिक व अकार्बनिक पदार्थों पर, अजैविक तत्वों पर निर्भर रहना पड़ता है, जैसे सौर ऊर्जा, ऑक्सीजन, जल तथा बहुत से कार्बनिक व अकार्बनिक पदार्थों पर निर्भर रहना पड़ता है। जीवों और पौधों के मरणोपरांत इनके शरीर का क्षय होने से ये कार्बनिक तथा अकार्बनिक पदार्थ भूमि को प्राप्त हो जाते हैं, जिसका पुनः पौधों द्वारा अवशोषण कर लिया जाता है। इस प्रकार जैविक पर्यावरण तथा अजैविक पर्यावरण में आपसी निर्भरता होती है। यही तंत्र हमारा परितंत्र कहलाता है। तो समझ पाया परितंत्र क्या होता है। हमारा जो अजैविक पर्यावरण होता है, पेड़ पौधे उसे सोखते हैं, उससे अपने भोजन का निर्माण करते हैं और उसके बाद इन्हें दूसरे जीव खा लेते हैं। तो चाहे पेड़ पौधे गले या मरे, चाहे हमारे जीव गले या मरे, तो पुनः में जो अजैविक तत्व है पृथ्वी को प्राप्त हो जाएंगे, तो एक सिस्टम बन जाता है। इस सिस्टम को बोलते हैं हम परितंत्र। परितंत्र के द्वारा ही, परितंत्र का जो सिस्टम है इसके द्वारा ही सभी जीवों को अपना भोजन मिल रहा है। क्लार्क ने क्या कहा है? परितंत्र जीवधारियों और पर्यावरण के सब भागों में अनेक पारस्परिक क्रियाओं का योग है। तो जो हमारा पर्यावरण है और जीव है उसमें आपस में जो क्रियाएं हो रही हैं उनका योग है। पीटर हेगेट ने क्या कहा है? पारिस्थितिकी पादप तथा जीव जंतुओं का पर्यावरण के साथ संबंधों का अध्ययन है। तो ये दो परिभाषाएं लॉन्ग में आता है, तो दोनों आसान है, आपको लिखनी होंगी। अतः किसी परितंत्र में बहुत से अजैविक तत्व होते हैं, जैसे ये आदि भूमि से पेड़ पौधों द्वारा सोख लिए जाते हैं। उसके बाद शाकाहारी जीवों के द्वारा उन पौधों का सेवन किया जाता है। शाकाहारी जीवों को अन्य मांसाहारी जीव अपना आहार बनाते हैं तथा अंत में मांसाहारी जीवों की मृत्यु के उपरांत उनका जीव जो शरीर है पुनः भूमि में मिल जाता है और वे जो तत्व जो पेड़ पौधों ने अवशोषित किए थे भूमि से वे पुनः पृथ्वी में पहुंच जाते हैं, पुनः भूमि को प्राप्त हो जाते हैं। इस प्रकार यह चक्र चलता रहता है। इस चक्र को ही हम परितंत्र बोलते हैं। परितंत्र के बहुत से कार्य होते हैं, तो ये भी आपका शॉर्ट में आ जाता है, आप ये लिख सकते हैं। थोड़ा सा परितंत्र के बारे में लिखकर ये कार्य आप लिख सकते हैं, आपका शॉर्ट क्वेश्चन तो बन जाएगा। प्राइमरी जो मेन कार्य होता है परितंत्र का, वो पृथ्वी पर जीवन का समर्थन करना होता है। परितंत्र की वजह से जीवन व्याप्त है, सभी जीवों को अपना खाना मिल रहा है और जो जीवन की प्रक्रिया चल रही है उसे बढ़ावा देना है। परिथि-, paristhitiki tantra परितंत्र के काफ़ी सारे स्तर होते हैं और एक परितंत्र का ये भी कार्य होता है उन सभी स्तरों को मैनेज करना। पहला स्तर तो कौन सा हो जाता है, पेड़ पौधे खुद खाना बना रहे हैं। दूसरा स्तर शाकाहारी जीव खा रहे हैं। तीसरा स्तर मांसाहारी जीव खा रहे हैं। तो अलग-अलग स्तर होते हैं, सभी को मैनेज करना परितंत्र का कार्य होता है। यह खनिजों को चक्रित करने का भी एक आसान तरीका है। देखो जो हमारे खनिज लवण हैं पेड़ पौधों द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं, वे घूम फिर कर पुनः भूमि को प्राप्त हो जाते हैं, तो एक तरह से चक्रित हो जाता है हमारा खनिज। यह जैविक घटकों के साथ अजैविक घटकों की अंतःक्रिया को बनाए रखता है। तो हमारे जैविक घटक, जैविक पर्यावरण और अजैविक पर्यावरण दोनों की अंतःक्रिया को बनाए रखता है। यह खाद्य श्रृंखला के माध्यम से ऊर्जा का प्रवाह बनाए रखता है। तो सूर्य से जो ऊर्जा प्राप्त होती है उसका भी प्रवाह बनाए रखता है। ये एक जीव से वह ऊर्जा दूसरे जीव में पहुंचती रहती है। यह जो परितंत्र होता है हमारा उत्तराधिकार या परितंत्र विकास को सुनिश्चित करता है। तो हमारा जो paristhitiki tantra होता है, paristhitiki tantra का जो एक विकास है, पर्यावरण का विकास भी आप कह सकते हैं, उसको सुनिश्चित करता है। पर्यावरण में संतुलन बनाए रखता है और जीवों की एक दूसरे पर निर्भरता को दर्शाता है और महत्व को भी दर्शाता है। तो ये होता है हमारा परितंत्र। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं इसके प्रकारों के। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके पेपर में आता है। जो परितंत्र होता है कितने प्रकार का होता है, टाइप्स ऑफ Ecosystem. तो ये थोड़ी सी लाइनें आपको लिखनी होती हैं, अपने शब्दों में कुछ भी लिख सकते हैं आप। देखो जो परितंत्र होता है मेनली दो प्रकार का होता है, प्राकृतिक परितंत्र, कृत्रिम परितंत्र। भगवान ने जो हमें परितंत्र बनाकर प्रदान किया है उसे तो हम प्राकृतिक परितंत्र कहेंगे। कुछ परितंत्र हम खुद भी बना देते हैं, वो हमारा हो जाता है मानव निर्मित परितंत्र।
प्राकृतिक परितंत्र में कौन कौन से परितंत्र आते हैं? पहला होता है स्थलीय, दूसरा होता है जलीय। स्थलीय तीन प्रकार का होता है, जलीय दो प्रकार का होता है। थोड़ा सा आप इसे पढ़ लेना प्रकारों को। हमने पर्यावरण के प्रकार पढ़े थे, पर्यावरण के घटक पढ़े थे, परितंत्र के प्रकार पढ़ रहे हैं हम। नेक्स्ट क्लास में परितंत्र के घटक पढ़ेंगे। तो इनमें कंफ्यूजन हो जाता है, हल्का सा आपको याद रखना होता है। परितंत्र दो प्रकार का होता है, प्राकृतिक, कृत्रिम। कृत्रिम। प्राकृतिक भी दो प्रकार का होता है, स्थलीय व जलीय। स्थलीय तीन प्रकार का होता है, जलीय दो प्रकार का होता है। तो स्थलीय परितंत्र तो क्या होता है, जो भूमि पर, भूमि पर जो हमारे जीव जंतु रह रहे हैं, पेड़ पौधे खड़े हुए हैं, कुछ जो हमारे जानवर हैं, उनके बीच जो आपसी निर्भरता होती है, उससे जो परितंत्र बनता है वो हमारा स्थलीय परितंत्र होता है। वन, जो वन में जो बड़े बड़े जंगल होते हैं, जैसे सदाबहार के वन है, अमेजन फॉरेस्ट है, वहाँ पर जो जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे हैं, वे मिलकर जो परितंत्र बनाते हैं वो वन परितंत्र हो गया। मरुस्थल, रेगिस्तानी इलाकों में जो भी पेड़ पौधे हैं, जो भी जीव जंतु हैं, वे आपस में मिलकर जो अपना परितंत्र बनाएंगे वो मरुस्थल परितंत्र होता है। घास के मैदान, छोटे छोटे घास के मैदान होते हैं, उसमें छोटे छोटे जीव जंतु रहते हैं, वे अपना मिलकर जो परितंत्र बनाते हैं वो घास के मैदान परितंत्र होता है। जलीय परितंत्र, जो हमारा पानी, पानी में भी काफ़ी सारे पेड़ पौधे होते हैं, काफ़ी सारे जीव रहते हैं, वे भी आपस में मिलकर एक परितंत्र बनाते हैं, वो हमारा होता है जलीय परितंत्र। लवणीय परितंत्र क्या होता है? समुद्र, लवणीय जल, खारा पानी वाला जो परितंत्र होगा वो लवणीय परितंत्र, मीठे पानी वाला परितंत्र जो होगा वो अलवणीय परितंत्र। कुछ परितंत्र मानव भी बना देता है, जैसे एक्वेरियम बना दिया हमने, उसमें कुछ पेड़ पौधे रख दिए, मछली वगैरह कुछ जीव रख दिए, तो पेड़ पौधों से ऑक्सीजन मछली को प्राप्त होगी, मछली का मल उसके रूप में खाद के रूप में पेड़ पौधों को प्राप्त होता है। इस तरह से यहाँ पर भी हमारा एक छोटा सा परितंत्र बन जाता है, एक दूसरे पर निर्भरता को दर्शाता है, यह भी हमारा कृत्रिम परितंत्र होता है। तो इस तरह से हमारे कृत्रिम परितंत्र भी होते हैं। आप पेपर में क्या करना होता है आपको, या तो आप ऐसे लिख सकते हैं परितंत्र के प्रकार, या फिर आप ऐसे कोई टेबल बना सकते हैं। इस तरह से अच्छा लगता है कि परितंत्र दो प्रकार का होता है, प्राकृतिक कृत्रिम। प्राकृतिक भी दो प्रकार का होता है, स्थलीय जलीय। स्थलीय तीन प्रकार का होता है, जलीय दो प्रकार का होता है। तो इस तरह से टेबल बना सकते हैं आप। अब प्राकृतिक परितंत्र की बात करते हैं। फिर भगवान ने या प्राकृतिक रूप से जो परितंत्र इस भूमि पर व्याप्त है उस परितंत्र को हम प्राकृतिक परितंत्र कहेंगे। ऐसा परितंत्र जिसका निर्माण स्वयं प्रकृति ने किया है प्राकृतिक परितंत्र कहलाता है। ये ईश्वरीय होते हैं, मनुष्य का इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं होता। प्राकृतिक परितंत्र दो प्रकार के होते हैं, स्थलीय व जलीय। तो स्थलीय परितंत्र तो वे होते हैं जो हमारी भूमि पर होते हैं, जो भूमि है, मिट्टी है, उसके ऊपर जो जीव पेड़ पौधे रह रहे हैं, जो कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थ हैं, जैविक अजैविक पदार्थ हैं, उनमें जो आपसी निर्भरता है, वे आपस में मिलकर जो भी परितंत्र बनाते हैं वो हमारा स्थलीय परितंत्र हो जाएगा। स्थलीय परितंत्र तीन प्रकार का होता है। तो वन परितंत्र ये इंपॉर्टेंट है, ये आपका शॉर्ट में आ जाता है कि वन परितंत्र क्या होता है उसको बताइए।
देखो वन, वन के बारे में तो आप जानते होंगे, जिन क्षेत्रों में ज़्यादा वर्षा होती है वहाँ पर काफ़ी सारे पेड़ पौधे उग जाते हैं और इतना ज़्यादा उग जाते हैं कि भूमि पर सूर्य का प्रकाश भी नहीं पहुँच पाता, तो उस क्षेत्र को हम वन बोलते हैं। वन समझ पाए आप क्या होता है? तो वन में काफ़ी सारे पेड़ पौधे होते हैं, काफ़ी सारे जीव जंतु रहते हैं। पेड़ पौधे मिट्टी से हमारे कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थों को अवशोषित करते हैं, सूर्य से प्रकाश लेते हैं, भोजन बनाते हैं वन में। और जो वन में जीव रहते हैं, शाकाहारी जीव उन पेड़ पौधों को खाते हैं, मांसाहारी जीव उन शाकाहारी जीवों को खाते हैं। मांसाहारी जीवों के मरने के बाद भी कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थ पुनः भूमि को प्राप्त हो जाते हैं। तो इस प्रकार एक यहाँ पर भी परितंत्र का निर्माण हो जाता है वनों में। उस परितंत्र को हम बोलते हैं वन परितंत्र, और इसी के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, आप अपने शब्दों में कुछ भी लिख सकते हैं। परिभाषा की दृष्टि से वन ऐसा भूभाग है जिस पर बहुत सारे वृक्ष उगे हुए हों। वन ऐसे स्थानों पर उगते हैं जहाँ पर अधिक वर्षा होती है, मतलब 100 सेंटीमीटर से ज़्यादा अगर वर्षा होती है तो उस स्थान पर वन उग जाते हैं। जितनी ज़्यादा वर्षा होगी उतने ही घने वन होते हैं हमारे, और उतने ही सदाबहार वन होते हैं। ज़्यादा वर्षा होगी तो वहाँ पर सदाबहार पूरे साल हरे भरे रहने वाले वन उगेंगे। वन पेड़ों के अलावा भी बहुत से जीवों को अपने आप में समेटे हुए होते हैं। वनों में बहुत से जीव पशु मिलते हैं हमारे, पशु पक्षी कीट पतंग कीड़े मकोड़े अन्य बड़े जानवर भी पाए जाते हैं, जैसे भालू लोमड़ी वगैरह। वन में निहित ये सभी तत्व, ये सभी जीव और पेड़ पौधे आपस में मिलकर एक परितंत्र का निर्माण करते हैं जो वन परितंत्र कहलाता है। वन परितंत्र में पेड़ पौधे भूमि से जैविक तत्वों का अवशोषण कर सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में भोजन का निर्माण करते हैं। वन में उपस्थित शाकाहारी जीवों तथा कीट पतंगों के द्वारा इन पेड़ पौधों तथा इनके द्वारा उत्पादित उत्पाद का सेवन कर लिया जाता है। तो पेड़ पौधे भोजन बनाएंगे और जो पेड़ पौधे हैं और इनके उत्पाद हैं, फल वगैरह हैं, तो शाकाहारी जीव उनको खा लेंगे। उसके बाद मांसाहारी जीव इन शाकाहारी जीवों को खा लेंगे। अंत में जब ये मांसाहारी जीव मर जाते हैं तो इनके शरीर का क्षय हो जाता है और बहुत से कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थ पुनः पृथ्वी को प्राप्त हो जाते हैं। इस प्रकार पेड़ पौधे से जो अवशोषित किए गए थे वे पदार्थ पुनः पृथ्वी को प्राप्त हो गए। ये एक चक्र बन जाता है और वनों में यह चक्र चलता रहता है। इस चक्र को ही या इस आपसी निर्भरता को ही हम वन परितंत्र बोलते हैं। तो ये आप लिख सकते हैं। एक्चुअल में परितंत्र क्या होता है? जो हमारा जैविक पर्यावरण है, जैविक तत्व हैं, जो जीवित तत्व हैं, पेड़ पौधे जानवर, और अजैविक पर्यावरण है, जो हमारे पर्यावरण के तत्व जो जीवित नहीं है, कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन वगैरह, या हमारे खनिज पदार्थ जो भूमि से प्राप्त होते हैं, वे चीज़ें, इनमें आपसी निर्भरता जो होती है वो हमारा परितंत्र होता है। एक्चुअल में जो परितंत्र की परिभाषा है। वन परितंत्र की विशेषताएं बताइए, यह भी आपसे शॉर्ट में वेरी शॉर्ट में पूछ लेते हैं। यहाँ पर आप वनों की विशेषताएं बताएंगे। क्यों बताएंगे? क्योंकि वन परितंत्र के कारण ही आपके वन विद्यमान है। अगर वन van paritantra में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिससे कि जो हमारे जीव जंतु होते हैं वनों से बीज खा लेते हैं, तो मल गोबर वगैरह करते हैं कहीं, तो वहाँ पर दूसरे पेड़ उग जाते हैं। तो इन सब में आपसे निर्भरता होती है। तो इसी वजह से हम यहाँ पर वन की विशेषताएं बता सकते हैं। अगर आपके पेपर में आता है वन परितंत्र की विशेषताएं बताइए, तो कुछ विशेषताएं आप वनों की लिख देना, कुछ विशेषताएं आप परितंत्र की लिख देना, आपका क्वेश्चन बन जाएगा। वन पृथ्वी पर ऑक्सीजन का उत्पादन करते हैं। वन लाखों लोगों के लिए घरों के रूप में भी काम करते हैं। हम किसी न किसी तरह से जंगलों पर ही निर्भर हैं लकड़ी वगैरह के लिए। बहुत सी जाति प्रजातियाँ वनों में ही रहती हैं। हम ईंधन, लकड़ी जैसे बहुत से उत्पादों का प्रयोग करते हैं वन के। वन हमारे आर्थिक संपदा में वृद्धि करते हैं। वन एक संसाधन के रूप में भी काम करते हैं। वन भूमि कटाव को रोकते हैं और प्राकृतिक संतुलन बनाते हैं, वर्षा वगैरह बन, वन कराते हैं। तो वनों के तो काफ़ी लाभ होते हैं, अपने शब्दों में आप लिख सकते हैं। मरुस्थल परितंत्र, मनु, मरु परितंत्र, डेजर्ट इकोसिस्टम। देखो जो हमारा वन परितंत्र होता है वो उस, उस स्थान पर होता है जहाँ पर वर्षा अधिक होती है, लेकिन कुछ स्थान ऐसे हैं जहाँ पर वर्षा बहुत कम होती है, वहाँ पर भी एक अपना अलग परितंत्र बन जाता है जो वन परितंत्र से बिल्कुल अलग होता है। उस परितंत्र को हम मरु परितंत्र बोलते हैं, मरुस्थल परितंत्र बोलते हैं, रेगिस्तानी परितंत्र बोलते हैं। यहाँ पर बड़े-बड़े पेड़ पौधे नहीं मिलेंगे, कुछ कटीले पदार्थ मिलेंगे, कुछ अलग तरह के जीव मिलेंगे हमें देखने के लिए, झाड़ियाँ वगैरह मिलेंगी, और इनमें आपस में ही एक संबंध बन जाता है। उस संबंध को हम बोलते हैं वह ये हमारा मरुस्थल परितंत्र या मरु परितंत्र। देखो आपने मरुस्थल के बारे में सुना होगा कि ऐसा स्थान होता है जहाँ पर वर्षा बहुत कम होती है, रेत वगैरह होता है। लेकिन जो मरुस्थल होते हैं वे दो प्रकार के होते हैं। मरुस्थल दो प्रकार के होते हैं, पहला तो हमारा रेत वाला, दूसरा हमारा होता है बर्फ वाला। बर्फ वाला ऐसा स्थान जहाँ पर वर्षा बहुत कम होती हो, वनस्पति वगैरह बहुत कम उगी हुई हो, उस स्थान को मरुस्थल बोलते हैं। रेतीला मरुस्थल भी होता है, बर्फ वाला मरुस्थल भी होता है। जो हमारा लेह लद्दाख है वो बर्फ वाला मरुस्थल है, उसे हम शीत मरुस्थल बोलते हैं, क्योंकि जहाँ पर बर्फ पड़ती है ज़्यादा वहाँ पर भी वर्षा बहुत कम होती है, वहाँ पर वनस्पतियाँ वगैरह भी वहाँ पर कम होती है, क्योंकि ज़्यादातर इलाका बर्फ से ढका रहता है हमेशा। तो दोनों प्रकार के मरुस्थल होते हैं, आपको बता देना चाहता हूँ, लेकिन ज़्यादातर हम बात रेगिस्तानी मरुस्थल की ही करते हैं। सामान्यतः मरुस्थल उस भूभाग को कहते हैं जो बहुत गर्म हो या बहुत ठंडे हो, जहाँ पर भूमि बंजर हो और वर्षा बहुत कम होती हो, वनस्पति बहुत कम हो। यह मरुस्थल की विशेषताएं हैं और इन विशेषताओं को हमारा बर्फ़ वाला इलाका और रे, रेत वाला इलाका दोनों ही पूरा करते हैं। लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता कि मरुस्थल की जो भूमि होती है वो बिल्कुल बंजर हो और वर्षा बिल्कुल ही कम हो, हल्की फुल्की होती ही है। मरुस्थल की भी कोई ना कोई अपनी विशेषता अवश्य ही होती है। इनकी बनावट ऐसी होती है कि इनकी मिट्टी में कोई ना कोई गुणवत्ता अवश्य ही छुपी होती है। इनकी भूमि के नीचे कोई ना कोई पानी का स्रोत अवश्य ही होता है। इस कारण अधिक मात्रा में तो नहीं, लेकिन कुछ विशेष प्रकार के पौधे व पशु पक्षी वहाँ पर निवास करते हैं जो आपस में मिलकर एक परितंत्र का निर्माण करते हैं।
इन पशु पक्षी पेड़ पौधों में घनी झाड़ियाँ, कुछ विशेष प्रकार के घास जैसे नागपनी, बबूल, कटीले पौधे आदि पाए जाते हैं। जीवों में कीड़े मकोड़े, गायें, भैंस, भेड़ बकरियाँ, चूहे, सांप, बाज, चील आदि प्रमुख हैं। ये सभी पशु पक्षी पेड़ पौधे मतलब ये सभी तत्व आपस में मिलकर एक परितंत्र का निर्माण करते हैं जो मरु परितंत्र कहलाता है। मरुस्थल परितंत्र की कुछ विशेषताएं हैं, यहाँ पर आप मरुस्थल की विशेषताएं लिख सकते हैं। मरुस्थल ऐसा स्थान है जहाँ पर 25 सेंटीमीटर या उससे कम वर्षा होती है। देखो वर्षा को आप ऐसे डिवाइड कर सकते हैं, 0 से 25 हमारा 25 से लगभग 75 कह देते हैं हम, या फिर 100 भी कह सकते हैं, और 100 से प्लस, इस तरह से आप डिवाइड कर सकते हैं। 0 से 25 है तो मरुस्थल होगा, 100 के करीब होगी वर्षा या उससे ज़्यादा होगी तो हमारा वन हो जाएगा, और 25 से 75 हमारा मैदानी क्षेत्र होते हैं, घास वगैरह के मैदान होते हैं जहाँ पर हम निवास करते हैं। मरुस्थल में वर्षा बहुत कम होती है, लगभग 25 सेंटीमीटर या उससे भी कम होती है सालाना वर्षा। यहाँ पर साधारण पौधे व साधारण वनस्पति नहीं पनप सकती। यहाँ पर कुछ विशेष प्रकार की वनस्पति जैसे कटीली झाड़ियाँ पनप जाती हैं। यहाँ पर पानी की कमी होती है। यहाँ भूमि का भूमि के ऊपरी 10 से 20 प्रतिशत हिस्सा रेत से ढका होता है। जो रेत मरुस्थल होता है, भूमि का ऊपरी हिस्सा रेत से ढका होता है, बाकी उसके नीचे कंकड़, बजरी, पत्थर वगैरह होते हैं। यहाँ पर अनेक प्रकार के खनिज लवण भी होते हैं। कुछ दुर्लभ खनिज लवण जैसे यूरेनियम भी हमारे मरुस्थल में मिल जाते हैं। कहीं कहीं पर तेल और प्राकृतिक गैस के भंडार भी मरुस्थल में मिल जाते हैं। अधिकतर रेगिस्तानों की मिट्टी शुष्क होती है, मतलब अधिकतर मरुस्थलों की जो मिट्टी होती है वो शुष्क होती है। रेगिस्तानी paristhitiki tantra में दिन और रात के दौरान अत्यधिक तापमान का अनुभव होता है। तापमान में जो अंतर होता है उसका अनुभव होता है। दिन में तो ये बहुत गर्म होते हैं और रात में ये बहुत अधिक ठंडे होते हैं। रेगिस्तानी paristhitiki tantra में हवाओं का वेग बहुत अधिक होता है, जिसके परिणाम स्वरूप वहाँ पर टीलों का निर्माण हो जाता है। तो परितंत्र के बारे में, मरुस्थल परितंत्र के बारे में आप सीधा सीधा लिख सकते हैं मरुस्थल की क्या विशेषताएं हैं। नेक्स्ट हमारा घास के मैदान, जहाँ पर वर्षा न तो कम होती न ज़्यादा होती, वहाँ पर नॉर्मल घास के मैदान बन जाते हैं। आपने जीके में काफ़ी सारे घास के मैदान पड़े होंगे, स्टेपी, प्रेरीज, पंपास वगैरह, बड़े बड़े घास के मैदान होते हैं। अलग अलग देशों में घास के मैदानों के अलग अलग नाम है। जीके में अगर आपने कंपटीशन वगैरह की तैयारी की है तो आपने पढ़े होंगे। तो छोटे छोटे घास के मैदान होते हैं, पूरे साल उनमें घास उगा रहता है, जीव जंतु घास खाते रहते हैं, मरते रहते हैं, गलते रहते हैं, तो घास वहाँ पर होता रहता है, खाते रहते हैं, उगता रहता है। तो इससे भी एक अपने परितंत्र का निर्माण हो जाता है जो घास के मैदान परितंत्र कहलाता है। इसे तो आप अपने शब्दों में आप लिख देंगे, इस योग्य अब आप हो गए होंगे कि घास के मैदान परितंत्र के बारे में आप स्वयं लिख दें कि भूमि का भाग है जहाँ पर घास लगभग वर्ष भर उगी रहती है, घास का मैदान कहलाता है। छोटे जीव जंतु कीट पतंग उन घास को खाते हैं, उन्हें फिर मांसाहारी जीव खाते हैं। मांसाहारी जीवों के मरने के बाद में कार्बनिक पदार्थ पुनः भूमि को प्राप्त हो जाते हैं जो घास ने अवशोषित किए थे। तो इस प्रकार यहाँ पर भी एक परितंत्र का निर्माण हो जाता है जो हमारा घास के मैदान परितंत्र कहलाता है।
घास के मैदान वे क्षेत्र हैं जहां घास लगभग पूरे वर्ष भर बनी रहती है। यह दुनिया की प्रमुख वनस्पतियों में से सबसे व्यापक वनस्पति है। घास के मैदानों ने पृथ्वी की लगभग 20% भूमि पर कब्जा किया हुआ है। घास के मैदान वहाँ पाए जाते हैं जहाँ लगभग 15 से 75 सेंटीमीटर वर्षा होती है, जो जंगल के लिए तो पर्याप्त नहीं होती लेकिन रेगिस्तानी क्षेत्रों से ज़्यादा होती है। घास के मैदान में पाए जाने वाले जानवर मृग, जेबरा वगैरह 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 ये होते हैं जानवर। इनमें शाकाहारी जानवर घास को खाते हैं, मांसाहारी जीव शाकाहारी जीव को खाते हैं, फिर ये मरते हैं तो भूमि को पुनः पर में जो पदार्थ होते हैं वे पुनः प्राप्त हो जाते हैं, कार्बनिक व अकार्बनिक पदार्थ पुनः प्राप्त हो जाते हैं। इससे क्या होता है, हमारा एक परितंत्र बन जाता है घास के मैदान में भी, जो हमारा होता है घास के मैदान परितंत्र। नेक्स्ट है हमारा जलीय परितंत्र। अब तक हमने मैदानी परितंत्र पढ़ा था भूमि पर जो होता है, अब जल में बात कर लेते हैं। जल में भी काफ़ी परितंत्र होता है, अब अपने शब्दों में आप लिख सकते हैं, इस योग्य हो गए होंगे। जल में भी काफ़ी जीव जंतु होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, जो आपस में मिलकर एक परितंत्र का निर्माण कर लेते हैं, जो होता है हमारा जलीय परितंत्र। प्राकृतिक परितंत्र का दूसरा प्रकार होता है जलीय परितंत्र। पृथ्वी पर जल के बहुत से भंडार होते हैं जो जीवों को आवास प्रदान करते हैं। जल के इस भंडार में बहुत से जलीय पौधे, शैवाल व जलीय जीव रहते हैं। मेंढक वगैरह, हमारा मच्छर वगैरह, इस तरह से सांप, मछली और भी काफ़ी सारे जीव जंतु हमारे जल में रहते हैं, जो अपने आप में एक परितंत्र का निर्माण करते हैं। इसमें पेड़ पौधे भी हैं, जिसे जलीय परितंत्र कहा जाता है। जलीय परितंत्र दो प्रकार का होता है, लवणीय परितंत्र, अलवणीय परितंत्र। लवणीय परितंत्र तो उस परितंत्र को बोलेंगे हम जो लवणीय जल में होगा, सागर और समुद्र के जल में। जो हमारा खारा पानी होता है, खारे पानी में जो परितंत्र बनेगा वो तो हमारा लवणीय परितंत्र होगा, सागरों में और समुद्रों में। नदियों तालाबों में जो मीठे पानी के जो स्रोत है वहाँ पर जो परितंत्र बनेगा वो अलवणीय परितंत्र होगा। ये हमारा लवणीय परितंत्र के बारे में था। अब मानव निर्मित परितंत्र के बारे में, मानव भी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कुछ परितंत्र का निर्माण कर लेता है जो मानव निर्मित परितंत्र कहलाते हैं। जैसे गार्डन, गार्डन में हम काफ़ी सारे फूल फूल पौधे पेड़ पौधे लगा देते हैं और कुछ यहाँ पर मधुमक्खियाँ वगैरह आ जाती हैं, कुछ कीट पतंग आ जाते हैं, जिनसे एक परितंत्र का निर्माण हो जाता है। एक्वेरियम के बारे में मैंने आपको बता दिया है। और जो हमारा खेत है, खेत में भी हम फसल जो बोते हैं वहाँ पर काफ़ी सारे जीव जंतु लगे रहते हैं, चूहे वगैरह, टिड्डी वगैरह और चिड़िया वगैरह कुछ ऐसी होती हैं जो उन टिड्डी वगैरह को खाती रहती हैं, कीट पतंगों को खाती रहती हैं, तो इससे भी यहाँ पर एक परितंत्र बन जाता है। एक्वेरियम, इसके अलावा जू, जू में भी काफ़ी सारे पेड़ पौधे हम लगाते हैं, काफ़ी सारे जानवरों को छोड़ते हैं, जानवर पेड़ पौधों को खाते हैं, जब गोबर वगैरह करते हैं तो पेड़ पौधों के बीच से नए पेड़ पौधे उग जाते हैं, तो यहाँ पर भी एक आपसी निर्भरता हमें प्रतीत होती है। तो ये क्या हो जाता है, मानव निर्मित परितंत्र हो जाते हैं।
कृत्रिम परितंत्रों का निर्माण मानव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु करता है। यह परितंत्र मानव द्वारा नियंत्रित होते हैं, जिसे हम खेत, उद्यान, एक्वेरियम आदि के रूप में जान सकते हैं। अतः कृत्रिम परितंत्र, जैसा कि नाम से पता चलता है, ऐसे वातावरण हैं जो मनुष्य द्वारा जानबूझकर बनाए गए हैं या संशोधित किए गए हैं। ये प्राकृतिक तंत्र, प्राकृतिक paristhitiki tantra के कुछ पहलुओं की नकल किए होते हैं। जो हमारे कृत्रिम पर्यावरण होते हैं, ये हमारे वास्तविक जो प्राकृतिक परितंत्र होता है उसकी नकल किए हुए होते हैं और कुछ विशिष्ट उद्देश्यों की पूर्ति के लिए मानव इनका डिजाइन करता है। कृत्रिम परितंत्र विभिन्न रूपों में मौजूद होते हैं। छोटे शहरों में अगर आप उद्यान कोई बाग वो देखते हैं, गार्डन वगैरह, और बड़े पैमाने पर जलीय कृषि प्रणाली का भी उपयोग किया जा रहा है, तो ये सारे हमारे कृत्रिम परितंत्र होते हैं। तो आज की हमारी क्लास थी परितंत्र क्या होता है, paristhitiki tantra क्या होता है। आसान सा पॉइंट था, थोड़ा सा आपको अपने शब्दों में एक्सप्लेन करके लिखना होगा, समझ तो आप पाई होंगे इसे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने BEd ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। BEd की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.